हमारे भ्रह्माण में हम किसी भी चीज़ को उसके आकार या समय के आकड़े से नापते हैं इन आकड़ों को हम dimensions या फिर आयाम भी कहते हैं आपने बच्पन में चार ऐसे ही dimensions यानि आयाम जरूर बड़े होंगे जैसे की length, width, depth and time यानि की लंबाई, चौड़ाई, गहराई और समय पर आपको ये जानकर हैरानी होगी कि ऐसे ही कई और dimensions के बारे में भी सुचा गया है जो हमारे भ्रह्माण में हमारे साथ ही मौजूद हैं पर हमें दिखते नहीं आये जानते हैं कुछ ऐसे ही काल्पनिक लेकिन आश्चेयर चकित कर देने वाले आयामों और dimensions के बारे में आप देख रहे हैं वैक जिनी नमबर एक, सूपर सर्गासोसी, सूपर सर्गासोसी एक ऐसा आयाम है जिसमें हमारी दुनिया से गायब ही हर चीज़ें जाती हैं जो अचानक ही कहीं गायब हो जाते हैं और फिर वापिस कभी नहीं मिलते वो सारे चीज़ें गायब होती हैं सर्गासोसी में यह dimension धरती के ऊपर गुंता रहता है आपने ऐसी कई सारी खबरें सुनी होंगी जिसमें आसमान से जानवरों या मचलियों की पारिश होगी कि तब होती हैं जब सूपर सर्गासों आयाम कुछ चीज़ों को वापस बाहर फिल देता हैं कुछ लोग का मानना है कि यह आयाम बिटेंज से इंडिया के बीच में फैला हुआ है आपने बच्पन में कार्टून में देखा होगा कि कार्टून का एक प्रतार हवा मेंसे हतोड़ा निकालके दूसरे को मारता है क्या ऐसी ही कोई चीज हवा मेंसे निकालकर इस्तमाल करता है आपको यह जानकर हरानी है भी कि यह सारी चीज़ें जिस अद्रिश्च जगे से निकल रही हैं उसे हैमर स्पेस कहा जाता है ऐसा माना जाता है कि हर इंसान का खुद का एक हमर स्पेस होता है जिसमें वो अपनी चीज़ें रख सकता है और बस हांट डालके ही उसमें से अपनी मन शक्ती से कुछ भी निकाल सकता है कहते हैं कई जादूगर भी इस ग्रामेंशन का इस्तिमाल करता है अगर किसी इंसान का मवजूदा भ्रहमाण से नामु निशान खतम हो जाए तो चला जाता है पैरासपेस में पैरासपेस में जाने से पहले उस इंसान की पिछले भ्रहमाण से जोड़ी हर चीज गायब हो जाती है जैसे की शरीर और सोच पैरस्पेस को आसानी से समझने के लिए आप ये समझने कि स्वर्ग, नर्ग, हेवन, हेल, जन्नत और जहन्मन ये सब भी पैरस्पेस ही है और इंसान की मौत होने के बाद वो इन ही पैरस्पेस में चला जाता है ये dimension यानी आयाम हमारी इंसानी dimension से लगभग जुड़ा होता है इसीवजह से कभी कबार दीसे पैरा स्पेस से कोई ने कोई शक्ती हमारे आयाम में वापिस आजाती है जिने हम भूत या आत्मा धाजाएं ये पैरा स्पेस हमारे भ्रह्मान के आयाम जैसे ही होके है हमारे कर्मों से हमारे जीवन पर असर तो पड़ता ही है पर पॉकेट यूनिवर्स थोड़ी के हिसाब से हर इंसान का खुद का एक भुम्मान होता है और आपका हर डिसीजन ये काम आपके खुद के भुम्मान को बदल दिता है मान दीजिये आज आपने चानीज खाने का सोचा है तो आपके अगल बगल ऐसे पॉकेट यूनिवर्स बन जाएंगे जिसमें आप रोटी भी खा सकते थे खुदी डोसा भी खा सकते थे या फिर पास्ता भी हर एक पॉकेट इनिवर्स में हर वो एक चीज जो आप कर सकते थे वो लगातार होती ही रहती है और वो तब तक होती है जब तक आप वो चीज करने ही लेते और उस चीज को करने के साथ ही फिर से बदल जाता है आपका भ्रमान दोस्तों मेरा माना है इस वीडियो को देखकर आप इमसानी जिन्दगी को एक अलग नजरिये से देखना चालू कर देंगे